नमस्कार दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि अंबानी अडानी पैसों के मामले में इतने सक्सेसफुल कैसे हैं? बड़ी बड़ी कंपनीज Apple, गूगल, अमेजोन, इन्होंने पूरी दुनिया में अपना business किस तरीके से फैलाया? आप सोशल मीडिया पे एक से एक सेलिब्रिटीज़ को देखते हैं, उनके लाखों नहीं करोड़ों फॉलोअर्स हैं। इतने फॉलोअर्स उन्होंने गेन कैसे किए? ये लोग अपनी फील्ड में इतने सक्सेसफुल कैसे हुए? क्या इनकी success के पीछे कोई साइंस या कोई लॉजिक है? और वो लॉजिक अगर हम समझ लेंगे तो क्या हम भी इनकी तरह सक्सेसफुल हो सकते हैं? तो इस वीडियो में हम इसी लॉजिक, इसी साइंस के बारे में बात करने वाले हैं, जिसको बोला जाता है compound effect. इसको अगर आप अच्छे से सीख लोगे और अपनी लाइफ में अप्लाई करोगे तो आपकी लाइफ पलट जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा। मान लीजिए मेरे चैनल पे लाखों करोड़ों सब्सक्राइबर हो चुके हैं, मानना ही है, हुए तो नहीं है। तो मैंने अपने चैनल पे एक गिव अवे कॉन्टेस्ट अनाउंस किया, जिसमें आप जो है वो गिव अवे कॉन्टेस्ट जीत चुके हैं। अब मैं आपसे पूछता हूं कि आपको प्राइज money में एक करोड़ रुपया चाहिए या फिर एक रुपया लेंगे जो कि डेली डबल होता चलेगा, वो भी एक महीने तक, तो आपका जवाब क्या होगा? ए मास्टर, पागल समझा तूने हमको, हम एक करोड़ रुपया लेंगे। तो अगर आप भी lalaji की तरह एक करोड़ रुपया लेना चाहते हैं तो मैं आपको समझाता हूं कि एक रुपया लेना कैसे फायदेमंद रहेगा। याद रहे, ये एक रुपया एक रुपया नहीं है, ये एक रुपया प्रतिदिन डबल होने वाला है। यानी कि आज ये एक है, कल दो हो जाएगा, परसों चार हो जाएगा और उसके अगले दिन सोलह, उसके अगले दिन थर्टी टू, इस तरीके से ये बढ़ता हुआ जा रहा है। तो हम देखते हैं कि ये जो एक रुपया है वो एक महीने बाद इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी। आपका एक रुपया अगर डेली डबल होता रहेगा तो आप देखोगे कि आठवें दिन आप सौ रुपये का आंकड़ा पार कर लोगे, यानी कि एक से लेके सौ तक आने में आपको आठ दिन का समय लगा। और इसी तरीके से अगर पैसा डबल होते रहेगा तो आप देखोगे कि ग्यारहवें दिन आप हजार रुपये का आंकड़ा पार कर जाओगे। यानी कि अब आप देख रहे हो कि सौ से हजार के लिए समय लगा है मात्र तीन दिन का। आगे आप देखोगे कि हजार से दस हजार पार करने के लिए आपको चार दिन की जरूरत और पड़ेगी, यानी कि डबल होते होते आप पंद्रहवें दिन तक दस हजार का आंकड़ा पार कर लेंगे। और अठारहवें दिन पे आप देखोगे कि आप एक लाख का आंकड़ा पार कर चुके हो। इसी तरीके से अगर आपका पैसा डबल होता रहेगा तो आप देखोगे कि आप पच्चीसवें दिन पे एक करोड़ की वैल्यू को पार कर जाओगे। और अगर हम अपने महीने को इकतीस दिन का मान लें तो आप देखोगे कि आपका जो पैसा है वो महीने के एंड में सौ करोड़ की वैल्यू को पार कर जाएगा। तो lalaji, अब आप बताइए कि आप एक रुपया लेना चाहेंगे या फिर एक करोड़ लेना चाहेंगे? एक रुपया ही दे दो मास्टर जी। तो ये लो एक रुपया और इसको डबल आप खुद से ही कर लेना।
क्या बोला तूने?
वो डबल आप खुद से ही कर लेना।
तो अभी जो आपने देखा उसको कहते हैं compound effect. Compound effect हमको सिखाता है कि अगर हम किसी काम में लगातार लगे रहेंगे तो Growth जो होगी शुरुआत में हमको बिल्कुल भी नहीं दिखेगी, बट जैसा कि आपने अभी पैसे डबल वाले केस में देखा था कि शुरुआत में 11 दिन तक हमारे जो पैसे थे वो हजार ही हुए थे, बट धीरे-धीरे आपने देखा था कि समय के साथ अचानक से Growth पकड़ ली। तो ऐसा ही रियल लाइफ में भी होता है। और अभी जो मैंने एग्जाम्पल लिया था वो तो एक इमेजिनरी सिचुएशन थी, बट अब हम इसके रियल लाइफ एग्जाम्पल्स देखते हैं। यानी कि अब मैं आपको कुछ case studies बताऊंगा जिसमें आपको पता लगेगा कि compound effect रियल लाइफ में किस तरीके से दिखता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एक ऐसी कंपनी की जिसको दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी कहना गलत नहीं होगा। मैं बात कर रहा हूं Apple कंपनी की। Apple कंपनी 1976 में स्टीव वोजनियाक और स्टीव जॉब्स ने स्टार्ट करी थी। आज के समय में Apple कंपनी दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है और उसकी नेटवर्थ 3 ट्रिलियन से पार हो चुकी है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि Apple दुनिया की पहली ऐसी कंपनी है जो 1 ट्रिलियन के पार गई है। 1 ट्रिलियन कितना होता है अगर आपको ये नहीं पता है तो 1 ट्रिलियन होता है 1 लाख करोड़। आप समझ सकते हैं कि ये आंकड़ा कितना बड़ा है। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि Apple कंपनी स्टार्टिंग से लेके 1 ट्रिलियन और फिर 1 से 2 और 2 से 3 कितने टाइम में पहुंची। Apple कंपनी को स्टार्टिंग से लेके 1 ट्रिलियन की वैल्यू तक आने के लिए 42 इयर्स का समय लगा, यानी कि 1976 से लेके 2018 तक का। फिर आप देखिए कि 1 ट्रिलियन से अगला जो 2 ट्रिलियन है उसको आने में महज 2 साल लगे, यानी कि 2018 के बाद अगस्त 2020 में करेक्ट 2 साल में Apple 1 ट्रिलियन से 2 ट्रिलियन पहुंच गया। और अगला जो तीसरा ट्रिलियन है वो ऐड करने के लिए Apple को ओनली 1.5 साल लगा, यानी कि 18 महीने, जो कि जनवरी 2022 में Apple ने अचीव कर लिया था। तो यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि पहले ट्रिलियन को आने में कितना समय लगा, उसके बाद आप देख रहे हैं कि जो Growth है वो बढ़ने लग गई है, अगले ट्रिलियन आने में और कम समय लगेगा। इसी तरीके से हम दूसरी केस स्टडी में बात करेंगे अमेरिकन इन्वेस्टर warren buffet के बारे में। warren buffet इस समय दुनिया के सबसे अमीर इंसानों की लिस्ट में सेवंथ नंबर पे आते हैं और उनकी नेटवर्थ 100 बिलियन से भी ज्यादा है। एक बिलियन डॉलर कितना होता है अगर आपको ये नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूं, एक बिलियन डॉलर होता है 100 करोड़ डॉलर। अब warren buffet जो है उनके पास 100 बिलियन डॉलर है, तो आप समझ सकते हैं कि वो कितने अमीर हैं। अब बात करते हैं warren buffet के बारे में। warren buffet एक इन्वेस्टर है, यानी कि वो शेयर मार्केट में या फिर शेयर्स में पैसे लगाते हैं। उन्होंने काफ़ी कम उम्र में ही इन्वेस्टिंग करना स्टार्ट कर दिया था। पर यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि warren buffet ने जब इन्वेस्टिंग स्टार्ट करी थी तब उनके पास इतना पैसा शुरू से नहीं था।
warren buffett ने इन्वेस्टिंग स्टार्ट कर दी थी 20 साल की उम्र से, पर उनको अपना पहला बिलियन डॉलर कमाने के लिए लग गए 34 साल। यानी कि जब वो 54 इयर्स के हो गए थे तब उन्होंने अपना पहला बिलियन डॉलर कमाया था। इस समय वो 80 की उम्र के पार हैं और आप देख रहे हैं कि उनकी नेटवर्थ 100 बिलियन को पार कर चुकी है। यानी कि आपने देखा पहला बिलियन आने में इतना सारा समय लगा और उसके बाद जो बाकी के बिलियंस आए हैं उसमें समय बहुत कम लगा है। तो यहां से भी आप देख रहे हैं कि इधर भी कंपाउंडिंग काम कर रही है कि समय के साथ स्टार्टिंग में Growth बड़ी कम होती है, बट एक समय ऐसा आता है कि Growth बहुत ज्यादा तेजी से होने लगती है। I hope कि अब आपको समझ में आ रहा होगा कि कंपाउंडिंग कैसे काम करती है और ये जो बड़ी-बड़ी कंपनीज या बड़े-बड़े बिजनेसमैन हैं वो इतने सक्सेसफुल कैसे हो गए। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप इस इफेक्ट को अपने लाइफ में किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, जिससे कि आप जो भी कर रहे हैं समय के साथ आप भी उसमें बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो जाएंगे। तो इसको मैं एक एग्जांपल से समझाना चाहूंगा, आप इसको रिलेट करने की कोशिश करिएगा। मान लीजिए आज से आपने डिसाइड किया कि मैं फिटनेस की तरफ ध्यान दूंगा और आपने रनिंग स्टार्ट करी। पहले दिन आप 100 मीटर दौड़ पाए। अब आपको क्या करना है कि आपको अगले दिन 1% ज्यादा दौड़ना है। इसमें क्या करना पड़ेगा, जैसे पहले दिन हम 100 मीटर दौड़े थे तो अगले दिन 100 मीटर का 1% यानी कि 101 मीटर हमको दौड़ना पड़ेगा, 1% ज्यादा। अब अगले दिन हमको 101 मीटर का 1% ज्यादा दौड़ना पड़ेगा। तो आप देखोगे कि इस तरीके से तीसरे दिन आप दौड़ पाओगे 102.1 यानी कि 102.1 मीटर। इसी तरीके से आप 1% और ज्यादा दौड़ोगे तो आप अगले दिन दौड़ पाओगे 103.3 मीटर। अब ये जो 1% की छोटी सी बढ़ोतरी है, इसको अगर आप पूरे साल भर लगाओगे अच्छे से, तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आप साल के एंड में कितने मीटर दौड़ पाओगे? इसका जवाब है 3700 मीटर से भी ज्यादा कवर कर लोगे, यानी कि 3.7 किलोमीटर। ये फायदा है कंपाउंडिंग का। कंपाउंडिंग जो होती है वो समय के साथ आपकी Growth को बहुत ज्यादा ऊपर कर देती है। पर अफसोस ये है कि कोई भी इंसान छोटे एफर्ट्स लंबे समय के लिए नहीं लगाना चाहता। हर कोई ये चाहता है कि हम बड़े एफर्ट्स लगाएं और बड़े रिजल्ट तुरंत ही पालें, यानी कि समय देना ही नहीं चाहते हैं। तो आपने देखा कि कंपाउंडिंग के लिए समय देना बड़ा जरूरी है। I hope कि आपको समझ में आया होगा और अब आप इस चीज को अपनी लाइफ में भी अप्लाई करेंगे। अरे राम राम जी, मास्टर ने एक रुपया तो नकली दिया था पर ज्ञान मास्टर का असली है। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को LIKE जरूर कर देना और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, जिससे कि मास्टर का ज्ञान सब जगह फैल सके। और चैनल को SCRIBE जरूर कर लेना। तो अब मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए राम राम जी।